दिल्ली हाइकोट ने बीजेपी नेता सेयद शाह नवाज हुसेन के खिलाफ रेप का केस दर्श करने के आदेश दिये हैं साथी पुलिस से तीन महीने में अपनी जाच की पूरी करने को कहा गया है मामला जन्वरी 2018 का है एक महिला ने आरोप लगाया था कि हुसेन ने उसके साथ दुशकर्म किया और फिर उसे जान से मारने की धमकी दी पीडिता ने निचली अदालत में याचिका दायर कर हुसेन के खिलाफ दुशकर्म के आरोपों के तहट F.I.R. दर्श करने की गुजारिश की थी अब दिल्ली हाई कोट ने मामला दर्श कर जाच का आदेश दिया है दिल्ली हाई कोट में जस्टिस आशा मैनन की एकल जजज पीठ ने पुलिस को आदेश देते हुए कहा है कि शानवाज हुसेन के खिलाफ दुशकर्म सहित अन्य धाराओं में F.I.R. दर्श की जाए साथी दिल्ली हाई कोट ने कहा सभी तथेओं को देखने के बाद मामले में F.I.R. दर्श करने को लेकर पुलिस की ओर से अनिच्छा नजर आ रही है पुलिस की ओर से निच्छली अदालत में पेश रिपोर्ट अंतिम रिपोर्ट नहीं है दिल्ली की रहने वाली महिला ने आरोप लगाया था कि हुसेन ने छटरपूर फार्म हाउस में उसके साथ दुशकर्म किया ये जान से मारने की धमकी भी दी जनवरी 2018 में पीडित महिला ने निच्छली अदालत में याचिका दायर कर हुसेन की खिलाफ दुशकर्म की एफायार दर्श करने की गुजारिश की थी इसे पहले निच्छली अदालत ने पुलिस के तर्क को खारिश कर दिया था अदालत ने कहा था कि महिला की शिकायत में संगे अपराद का मामला है संगे अपराद वो अपराद है जिसमें गरफतारी के लिए पुलिस को किसी वारंट की जरूरत नहीं होती उस वक्त पुलिस ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि हुसेन के खिलाफ मामला नहीं बनता बता देख सेयद शानवाज हुसेन बिहार से मलसी है वो बिहार में जडियो बीजेपी गटवन्न सरकार में मंत्री भी थे शानवाज हुसेन तीन बार सांसदी रहे है वो टल सरकार में मंत्री भी रहे देखते रहें दीललन टॉप शुक्रिया